दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे, अगर आपके पास IRCTC का अकाउंट है तो आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से IRCTC rail connect application से train ticket, flight ticket, bus ticket, hotel booking वगैरह ऑनलाइन कर सकते हो। सो इस वीडियो में मैं आपको IRCTC का अकाउंट Create करने का live process दिखाने वाला हूं। और अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड में बेल आइकन को दबा करके ऑल पे क्लिक कर लो। इसी तरह मैं आपके लिए टेक से रिलेटेड वीडियो लाता रहूँगा। तो टाइम को ना वेस्ट करते हुए Friends video को स्टार्ट करते हैं। IRCTC का अकाउंट Create करने के लिए आपको प्ले स्टोर से IRCTC rail connect application को इंस्टॉल कर लेना है और एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। यहाँ पे कुछ परमिशंस पूछेगा, आपको सभी परमिशंस को अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पे ऊपर में देखने को मिलेगा लॉगिन, तो आपको लॉगिन पे क्लिक करना होगा। तो चलिए Friends यहाँ पे हम लॉगिन पे क्लिक कर देते हैं। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा रजिस्टर यूजर, तो आपको यहाँ पे रजिस्टर्ड यूजर पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देना होगा। सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर इंटर कर देना है और इसके बाद यहाँ पे आपको मेल आईडी देखने को मिल जाता है, तो आपको यहाँ पे अपना मेल आईडी इंटर कर देना है। मेल आईडी के बाद Friends आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा यूज़र नेम, तो आपको यहाँ पे यूज़र नेम Create करना होगा। तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे यूज़र नेम Create करेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड Create करना होगा। जो भी आपका पासवर्ड रहेगा स्ट्रांग रहना चाहिए और ध्यान रहे कि आपके पासवर्ड में कोई सिंबल नहीं होना चाहिए, नहीं तो यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं करता है सिंबल वगैरह। तो कुछ इस तरीके से आपका यहाँ पे पासवर्ड Create कर लेना है और इसके बाद आपको कंफर्म पासवर्ड इंटर कर देना है। कंफर्म पासवर्ड इंटर करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट नेम पूछ रहा है, आपका अपना फर्स्ट नेम इंटर कर देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट नेम इंटर कर देना है। मिडिल नेम है तो आप यहाँ पे अपना मिडिल नेम इंटर कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। इस कैलेंडर वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे। कैलेंडर वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कैलेंडर ओपन हो जाता है। तो जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ रहेगा उस डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। जेंडर के बाद Friends आप यहाँ पे नीचे में देख सकते हैं नेशनलिटी पूछ रहा है, तो नेशनलिटी पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। आप इंडिया से हैं तो आपको यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन लिखा गया है, अगर आप पासवर्ड को भूल जाते हैं तो सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर दे करके आप पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम किसी एक क्वेश्चन को सेलेक्ट कर लेता हूँ। क्वेश्चन सेलेक्ट करने के बाद Friends आपको आंसर भी देना है। तो यहाँ पे हम फर्स्ट वाले को सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद यहाँ पे लिखा गया है what is your pet name, तो यहाँ पे आपको अपने पेट का नेम इंटर कर देना है। और नेक्स्ट यहाँ पे ऑक्यूपेशन पूछ रहा है, ऑक्यूपेशन आपको सेलेक्ट कर लेना है, गवर्नमेंट, पब्लिक, प्राइवेट, जो भी आपका ऑक्यूपेशन टाइप है उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर लेना है, आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं। तो Friends यहाँ पे मैंने मैरिड को सेलेक्ट कर लिया और इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट पे मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना रेसिडेंट एड्रेस फिल कर देना है, आप ऊपर में यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके बाद अगर आपका ऑफिस एड्रेस और रेसिडेंट एड्रेस सेम है तो आपको इस चेक बॉक्स को टिक कर देना है, और सेम नहीं है तो आपको इस चेक बॉक्स को अनटिक ही रहने देना है। और नेक्स्ट यहाँ पे लिखा गया है स्ट्रीट, आपका जो सड़क मार्ग है आपके एरिया का, उसका नेम फिल कर देना है, ये आपके लिए ऑप्शनल है। और एरिया का भी नेम ऑप्शनल है, यहाँ पे इन दोनों को छोड़ भी सकते हैं। और नीचे आपको यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। तो अब आपको यहाँ पे अपने एरिया का पिन कोड इंटर कर देना है। तो पिन कोड मैं यहाँ पे इंटर कर दिया। नेक्स्ट यहाँ पे सिटी सेलेक्ट कर लेना है। तो सिटी पे मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सिटी पे क्लिक करने के बाद सिटी का नेम आ गया है, सिटी मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। और पोस्ट ऑफिस चलिए यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको लिस्ट देखने को मिल जाता है पोस्ट ऑफिस का। तो जो भी आपका पोस्ट ऑफिस है, अपने पोस्ट ऑफिस को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। इसके बाद रजिस्टर पे क्लिक कर दिया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं congratulation user ID registered successfully, verify your mobile number and mail ID, enjoy your service. तो फ्रेंड्स आपको अब अपना मोबाइल नंबर और मेल आईडी वेरीफाई करना होगा। तो यहाँ पे आप ओके पे क्लिक कर देंगे। आपने जो यूज़र नेम और पासवर्ड Create किया है उस यूज़र नेम और पासवर्ड को यहाँ पे इंटर कर देना है। पासवर्ड इंटर करने के बाद नीचे आपको यहाँ पे कैप्चर कोड देखने को मिल जाता है और इस कैप्चर कोड को आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। कैप्चर कोड इंटर करने के बाद फ्रेंड्स आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए आपका मोबाइल नंबर और मेल आईडी आ गया है। तो दोनों डिटेल्स को आपको यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है। तो सबसे पहले आप मोबाइल नंबर वेरीफाई करेंगे, आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा और सेकंड में आपको यहाँ पे मेल आईडी दिए गए, आपके मेल पे यहाँ पे ओटीपी आएगा तो मेल आईडी को भी वेरीफाई कर लेना है। मोबाइल नंबर का ओटीपी और ईमेल आईडी का ओटीपी मैंने यहाँ पे इंटर कर दिया। इसके बाद वेरीफाई यूजर पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं congratulation OTP verification successfully for the user ID. इसके बाद आप ओके पे क्लिक कर देंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपका यूजर नेम ऑटोमेटिक फिल होके आ गया है। इसको आपको किसी पेपर में नोट करके रख लेना है और पासवर्ड को भी आपको किसी पेपर में नोट करके रख लेना है। इसके बाद आप यहाँ पे पासवर्ड इंटर करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे कैप्चर कोड दिया गया है, इस कैप्चर कोड को आपको यहाँ पे इंटर कर देना है और लॉगिन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद अब आपको यहाँ पे पिन Create करना होगा फोर डिजिट का। बार बार आपको यहाँ पे पासवर्ड इंटर नहीं करना है लॉगिन के लिए, यही पिन इंटर करके आप यहाँ पे लॉगिन हो सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पिन इंटर कर देता हूँ फ्रेंड्स, कंफर्म पिन भी इंटर कर दिया। इसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप ओके पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो IRCTC rail connect application में लॉगिन हो गया हूँ। अकाउंट यहाँ पे पूरी तरह से Create हो गया है फ्रेंड्स। अब आप इस ऐप से ट्रेन का टिकट, फ्लाइट का टिकट, होटल बुकिंग वगैरह कर सकते हो। अगर आप IRCTC rail connect application से ट्रेन का टिकट बुक करना चाहते हो तो इसके ऊपर मैं वीडियो बना दिया हूँ, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके वीडियो को वॉच कर सकते हो। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कर दीजिए लाइक और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के भी साथ शेयर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।